Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में बात करेंगे हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से एडवर्टीजमेंट नंबर पंद्रह स्लैश उन्नीस कैटेगरी नंबर दो, तीन सौ सात पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट मांगा गया था, री एडवर्टीज हो चुकी है। तो यहाँ पे पोस्ट ऑफ लेबोरेटरी टेक्नीशियन की फाइनल कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। आपका रिटर्न रिजल्ट आ चुका है, डीवी वगैरह सब कुछ हो चुका है और आपको ऑलरेडी पता है कि कितने गुना यहाँ पे कैंडिडेट को बुलाया गया। 307 का लगभग लगभग अगर हम बात करें तो 4.5 तेरह सौ पैंसठ कैंडिडेट को यहाँ पे बुलाया गया, मतलब साढ़े चार कह सकते हैं हम, इससे कम या थोड़ा ज़्यादा। तो अप्रोक्स अगर बात करें यहाँ पर, अगर भाई एक डिवीज़न देखिए आपका टोटल नंबर ऑफ पोस्ट का क्या रहा था। जनरल की टोटल 133 पोस्ट थी, जिसमें नॉन ईएसएम की सत्तानवे, ईएसएम की 21 और ईएसपी की 15 थी। फिर एससी की इकसठ पोस्ट में से उनचास पोस्ट नॉन ईएसपी वालों या ईएसएम कोई भी नहीं था इसमें, छः छः इनकी थी। बीसीए की उनचास पोस्ट थी, जिसमें से सैंतीस नॉन ईएसएम और छः छः इनकी रही। बीसीबी की तैंतीस पोस्ट थी, जिसमें इक्कीस रही नॉन ईएसएम की और नौ ईएसएम की और तीन ईएसपी की। अब बचा ईडब्ल्यूएस, तो इकतीस पोस्ट थी, जिसमें ना तो कोई ईएसएम है और ना ही ईएसपी है, तो इकतीस की इकतीस यहाँ पे ईडब्ल्यूएस की पोस्ट थी। ओवरऑल बात करें पोस्ट का डिवीज़न एससी की बहुत ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू बीसीए और बीसीबी। तो जहाँ पर थोड़ी पोस्ट ज़्यादा है वहाँ पर थोड़ा कम जाएगा, जहाँ पर थोड़ी पोस्ट कम है वहाँ पर कंपटीशन थोड़ा टफ होता है। और आपने अब तक के जितने भी रिजल्ट देखे हैं तो बीसीए और बीसीबी लगभग सेम ही रहती है, और बीसीए और बीसीबी में अगर कहूँ तो जर्नल के इक्वल ही फाइट करती हैं, कोई भी फ़र्क नहीं रहता है। कई सारी पोस्ट में तो यही हुआ है। तो भाई देखते हैं यहाँ से। अब एक बार एसेंशियल क्वालिफिकेशन पे अगर नज़र करें तो यहाँ पर क्या मांगा था आपका, ten plus two physics and chemistry, one year आपका लेबोरेटरी टेक्नीशियन का diploma from institution recognised by the Haryana state. मतलब क्या कि आपका डिप्लोमा हरियाणा स्टेट के ही अंडर में, मतलब हरियाणा स्टेट से ऑथोराइज्ड होना चाहिए वो सेंटर जहाँ से भी आप लेबोरेटरी टेक्नीशियन का डिप्लोमा इंस्टीट्यूट वही हरियाणा स्टेट के ऑथोराइज्ड होना चाहिए जहां से आप डिप्लोमा कर रहे हो। सेकंड चीज़ है matric with laboratory technician diploma from institution recognised by state technical education board. और थर्ड में क्या लिखा है, tenth with physics with chemistry. अगर किसी ने टेंथ करके भाई वन ईयर डिप्लोमा किया है state bacteriologist public health lab, ये करनाल के लिए for the candidate who have passed 1998 से पहले का ही माना जाएगा। मतलब आप चाहे अदर स्टेट से हो चाहे हरियाणा से हो, आपके पास जो डिप्लोमा होना चाहिए ना वो सिर्फ हरियाणा का होना चाहिए। तीनों पॉइंट में मेंशन किया है इन्होंने, अदरवाइज ये खुद भी लिख सकते थे कि ओवरऑल इंडिया किसी भी इंस्टीट्यूट से हो वो चलेगा, बट यहाँ पे खुद से मेंशन किया हुआ है कि भाई हरियाणा स्टेट से, यहाँ पे स्टेट टेक्निकल एजुकेशन बोर्ड मतलब स्टेट क्या हरियाणा से। उसके बाद यहाँ पे इन्होंने खुद लिखा है कि हम 1998 से पहले जिन्होंने किया है।
अब हमने बात कर ली है, मैं आपको डीवी के अगर यहाँ पे बात करती हूँ तो देखिए यहाँ पे डीवी कितने पे आया है। मेरे पास ज़्यादा नहीं तो कम से कम डेढ़ सौ प्लस कैंडिडेट का डाटा है जिनके मार्क्स मैं आपको दिखा सकती हूँ। मेरे को भाई किसी ने आ, किसी कैंडिडेट ने ही भेजा and thank you so much, क्योंकि ग्रुप में कैंडिडेट जो है अपना शेयर करते हैं और बहुत अच्छी बात है, इससे हमें पता चल जाता है कि अप्रोक्स कितना रहने वाला है। तो यहाँ पे अगर बात की जाए तो भाई आपकी ये तो पोस्ट का डिवीज़न है, आपका जो डीवी आया था, जर्नल का डीवी आया था, जर्नल का डीवी डीवी जब भी उठाया जाता है तो लास्ट कैंडिडेट के मार्क्स के बिहाफ पे उठाया जाता है। आपको पता है कि कट ऑफ अगर रिटर्न के लगे या फाइनल के लगे, लास्ट कैंडिडेट का ही डाटा उठाया जाता है। बयालीस से तैंतालीस नंबर पर जनरल का डीवी आया है, एससी का डीवी सैंतीस का आया है लास्ट थर्टी सेवन पे, ईडब्ल्यूएस बिल्कुल जनरल के इक्वल आया है। देखो एक चीज़ और मैं बता देती हूँ, जब रिटर्न एग्जाम होता है तो जनरल की शीट है भाई 133 और यहाँ पे देखो ईडब्ल्यूएस की कितनी कम है, ऑब्वियसली गई होगी भाई, इतनी ही गई होगी, इससे ऊपर भी मतलब गए होंगे, लेकिन लास्ट कैंडिडेट का ही डाटा उठाया जाता है। तो ईडब्ल्यूएस का भी लास्ट कैंडिडेट कोई 42 वाला था, जनरल का भी 42 वाला था, तो दोनों की कंपेयर कर दी। अब यहाँ पे देखिए बीसीबी की भी और बीसीए की भी, इनकी भी कम कम ही पोस्ट है, इतनी ज़्यादा पोस्ट नहीं है। रिटर्न एग्जाम में होता क्या है कि रिटर्न एग्जाम में सब अपनी ही कैटेगरी में रहते हैं, ऐसा नहीं होता कि ईडब्ल्यूएस में भाई मेरे तो फिफ्टी आ गए रिटर्न एग्जाम में तो क्या मैं जर्नल में जाऊंगा? नहीं जाओगे, ईडब्ल्यूएस में ही रहोगे आप। जब आपकी फाइनल कट ऑफ तैयार होती है और जर्नल की मैंने अगर बोला कि तिरपन से चौवन, मैं चौवन ही लगा के चलती हूँ, हम थोड़ा मैक्स लगा के चलेंगे, मिनिमम पे नहीं, तो अगर मैंने जर्नल की चौवन बोला और ईडब्ल्यूएस का भी कोई कैंडिडेट है भाई जिसके चौवन मार्क्स आए, समझ गए, तो देखो एक परसेंट बिल्कुल सेम रह जाए, क्योंकि अगर आपने sub inspector Haryana police SI का अगर आपने रिजल्ट देखा होगा तो ईडब्ल्यूएस और जनरल की बिल्कुल भी पॉइंट कम नहीं था, सेम पे गई थी। तो अब यहाँ पे देखो कि अगर भाई मेरे यहाँ पे ईडब्ल्यूएस में मेरे भी 55 आ गए और जनरल वाले के भी 55 आ गए, तो इसको यहाँ पे डाल दिया जाएगा, ईडब्ल्यूएस वाले को जनरल में डाल दिया जाएगा। ये 133 में से एक शीट ये यहाँ पे जनरल की ले लेगा और यहाँ पे कोई ईडब्ल्यूएस का ही कैंडिडेट आ जाएगा, समझ गए। फाइनल कट ऑफ इस तरह से। बीसीबी में अगर भाई आ, मतलब कोई आ गया जिसके ज़्यादा मार्क्स हैं जनरल से तो वो भी सॉरी बीसीबी में जिसके जनरल के इक्वल मार्क्स हैं तो वो भी जनरल में जाएगा, बीसीए से हैं तो वो भी जनरल में जाएगा। इस तरह जनरल की शीट हो जाती है। अब देखो मैसेजेस आ रहे थे भाई एक कैंडिडेट के, थोड़ा सा मेरे को कुछ पूछना था उससे वेटिंग से रिलेटेड। तो यहाँ पे जनरल की बात करें भाई आपका लास्ट कैंडिडेट इतने पे बुलाया गया है डीवी पे, अब आपको टेन ही तो मार्क्स हैं जो एक्स्ट्रा मिलते हैं, इसमें से मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट अगर मैं बात करूँ seventy two seventy five candidate ऐसे होंगे, seventy two seventy five percent candidate ऐसे होंगे जिनको पाँच ही मार्क्स मिलते हैं, दस के दस पूरे नहीं मिलते हैं।
फादरलेस का होता है और आपका सोशो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के अंदर मतलब जिसके घर में गवर्नमेंट जॉब नहीं होती उसका होता है। तो मोस्ट सिर्फ अगर 75% कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको 5 मार्क्स मिलते हैं और उसमें से बचे 25% ऐसे हैं जिनको 10 के 10 मार्क्स मिलते हैं, तो वो सभी कैटेगरी में डिवीज़न हो जाता है। ऐसा तो नहीं है कि बीसीबी में के ही सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको 10 मार्क्स मिलते हैं, और ऑब्वियसली अगर ज़्यादा नंबर होंगे तो वो जनरल की शीट ले लेंगे। तो अब यहाँ पे अप्रॉक्स अगर हम लगा लगा के चलें तो जनरल की तिरपन से चौवन, एससी की यहाँ पे 45 से सैंतालीस नंबर, ईडब्ल्यूएस की यहाँ पे बावन से चौवन, बीसीबी की यहाँ पे बावन से चौवन और बीसीए की यहाँ पे इक्यावन से तिरपन। बिल्कुल इक्वल ही रहेगी आपकी पोस्ट, बहुत कम है गाइज और यहाँ पे कंपटीशन भी टफ है। बीसीए और बीसीबी बहुत अच्छा स्कोर कर रहे हैं आजकल, अगर आप देख रहे हो रिटन एग्जाम में, मैं तो पिछले दो साल से देख रही हूँ भाई काफ़ी अच्छा स्कोर कर रहे हैं, बिल्कुल जनरल के इक्वल ही स्कोर कर रहे हैं वो, ठीक है। तो आप बिल्कुल सेफ रहिए अगर आप इस डाटा के अकॉर्डिंग आपके मार्क्स बनते हैं। अब मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ, मेरे पास जो डाटा है कैंडिडेट का वो मेरे को किसी ने भेजा है and thank you so much, जिसने भी भेजा है एनालिसिस करके भेजा है और ये सिर्फ आपको शो ऑफ करने के लिए है, दैट्स इट. बाकी मैंने जो यहाँ पे डीवी के बिहाफ पे हमने अगर कैटेगरी वाइज जो भाई लिस्ट देखें कि कितनी यहाँ पे शीट हैं तो उसके अकॉर्डिंग मैंने तैयार किया है और मैंने यहाँ पे डीवी की कट ऑफ के भी वीडियो बना रखी है, देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लिनिकल लेबोरेटरी यहाँ पे, उसके बाद ये लिस्ट है, उसके बाद ये लिस्ट है, उसके बाद ये, फिर ये लिस्ट है और आखिरी लिस्ट है ये। जब मैंने इस लिस्ट को देखा ओवरऑल तो मैंने यही देखा कि भाई अगर हम मैक्स ऑफ द कैंडिडेट की बात करें तो सबका स्कोर रहता है इतने मार्क्स पे, पचपन से लेके साठ के बीच में मैक्सिमम स्कोर इन्हीं पे है, ठीक है। बाकी एससी की सैंतीस पे बुलाया तो भाई इतनी तो नहीं है, बीस नंबर बढ़ जाएगी, कहाँ से लाएंगे बीस नंबर फाइनल कैंडिडेट के अगर, और इतने ज़्यादा बुलाए भी नहीं है। रिवेन्यू क्लर्क में देखो कितने गुना बुलाए हैं, आठ आठ गुना भी बच्चे बुलाए हैं कई सारी कैटेगरी में, आपके में तो फिर भी four point three four five के आसपास ही बुलाए हैं। तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, आधे से ज़्यादा कैंडिडेट ऐसे हैं जो अदर स्टेट के हैं तो उनका डिप्लोमा नहीं चलेगा। तो गाइज़ ये था final cut off. I hope so कि आपको थोड़ा सा ठीक ठाक ही लगे और अगर पसंद आए तो प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much.